करेंगे PUNJAB राउंड अप का। नकोदर में रक्तदान कैंप लगाया गया। वहीं इस कार्यक्रम में जगबीर सिंह बराड़ समेत तमाम अधिकारियों ने शिरकत की और साथ ही पचास के करीब कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने रक्तदान भी किया। फिरोजपुर में बाइक सवार बदमाशों ने महिला के मोबाइल लेकर फरार हो गए। वहीं सी सी टी वी फुटेज के आधार पर पुलिस ने मामले में केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पांच सौ पचासवें प्रकाश पर्व को लेकर मलेरकोटला से नगर कीर्तन निकाला गया। वहीं सुल्तानपुर लोधी पहुंचने पर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने नगर कीर्तन का स्वागत किया। लुधियाना में किसान मेले का आयोजन किया गया। वहीं इस मेले में करीब तीन सौ से ज्यादा स्टॉल लगाए गए और इस मेले में किसानों ने खेतीबाड़ी के लिए जागरूकता दिखाई। पटियाला सरहद रोड पर वाटर सप्लाई के छह वर्कर्स का तीसरे दिन भी प्रदर्शन जारी है। वर्कर्स अपनी मांगों को लेकर पानी की टंकी पर चढ़कर प्रदर्शन कर रहे हैं और इन प्रदर्शनकारियों का कहना है कि पिछले तीन सालों से उन्हें तनख्वाह नहीं मिली है। जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होती तब तक वो नीचे नहीं उतरेंगे। जालंधर के बिला मॉल में चल रही दोस्तों की पार्टी में अचानक से किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया और इस झगड़े में गोली लगने से एक व्यक्ति की गंभीर रूप से जख्मी हो गया, जिसका अस्पताल में इलाज चल रहा है और फिलहाल इस मामले में पुलिस आरोपी को जल्द गिरफ्तार करने की बात कह रही है। अमेरिका में रहने वाले कपूरथला के एक युवक को अमेरिका के कार सवार ने नशे की हालत में टक्कर मार दी और इस घटना में युवक की मौके पर ही मौत हो गई। हालांकि कार सवार युवक भी गंभीर रूप से घायल हुआ है। मृतक के परिजन युवक के शव को भारत मंगाने के लिए सरकार से गुहार लगा रहे हैं। जालंधर के प्रेस क्लब में जत्थेदार जगतार सिंह हवारा कमेटी की ओर से देश की अलग जेलों में बंद सजा पूरी कर चुके बाईस सिख राजनीतिक कैदियों की रिहाई की मांग की गई। प्रेस वार्ता के दौरान कमेटी के सदस्यों ने कहा कि उन्होंने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को भारतीय संविधान की धारा बहत्तर के अनुसार माफी मांगने के लिए कहा है। श्री गुरु नानक देव जी के पांच सौ पचासवें प्रकाश पर्व को लेकर तैयारियां जोरों पर हैं और इसी के चलते गुरुद्वारा श्री बारठ साहिब में समागम का आयोजन किया गया, जिसमें गुरदासपुर के जिला प्रधान और शिरोमणि अकाली दल के पूर्व विधायक गुरबचन सिंह बबहली ने गुरु जी का आशीर्वाद लिया। लोगों में बढ़ रही शुगर की बीमारियों को लेकर मोगा के I M A hall में शुगर चेतना सोसाइटी की ओर से जागरूकता सेमिनार का आयोजन किया गया। इसमें शुगर की बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए डॉक्टर्स ने नए तरीके और उपाय लोगों को लोगों के साथ साझा किए। डॉक्टर ने बताया कि बच्चों में शुगर की बीमारी के बढ़ने का मुख्य कारण फास्ट फूड और जंक फूड है। पंजाबी लोक गायक और म्यूजिक डायरेक्टर निर्मल सिंधु को ठगी का शिकार बनाने की कोशिश की गई। आपको बता दें कि एम टी वी के मशहूर प्रोग्राम कोक स्टूडियो में गाना शूट करने के नाम पर निर्मल सिंधु से पैसे हड़पने की साजिश की गई, लेकिन अपनी समझदारी से निर्मल सिंधु ठगी से बच निकले।
बठिंडा में रात के समय लोगों ने एक किडनैपर महिला को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। लोगों का आरोप है कि महिला ने अपने साथी के साथ मिलकर अपने ही पड़ोस में रह रहे दो बच्चों का अपहरण किया था। पुलिस ने आरोपी महिला के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। PUNJAB खेल विभाग की ओर से श्री गुरु नानक देव जी के पांच सौ पचासवें प्रकाश पर्व को समर्पित राज्य भर में खेलों का आयोजन किया जा रहा है और इसी कड़ी में मोगा के भीमनगर सरकारी स्कूल में अंडर चौदह ताइक्वांडो टूर्नामेंट कराया गया और इस मौके पर खिलाड़ियों में खासा उत्साह देखने को मिला। तीन दिन पहले गांव चीमा के रहने वाले एक नौजवान युवक की सड़क हादसे में मौत हो गई थी, जिसके बाद से आरोपी पर कार्रवाई न करने के विरोध में मृतक के परिजनों और किसान यूनियन और अन्य संगठनों का प्रदर्शन जारी है। परिजनों की मांग है कि मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।